Hello friend, welcome back to my channel. आज मैं बात करने वाला हूं एक शानदार इंटरनेट पे बिजनेस करने वाली कंपनी की। आपने नाम ज़रूर सुना होगा, INDIAMART INTERMESH कम लिमिटेड का। ये इंटरनेट पे होने वाले जितने भी बिजनेस हैं उस पे डील करती है कि शानदार कंपनियों में से एक कंपनी है। हाल में ही इसकी लिस्टिंग हुई है और इसने अच्छा खासा रिटर्न बना के भी दिया है। कोरोना की वजह से अच्छा खासा इसमें करेक्शन हो चुका है। आप इसे अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के लिए ऐड कर सकते हैं। बहुत ही शानदार कंपनी है, अच्छा रिटर्न बना के आपको लॉन्ग टर्म में दे सकती है। तो आइए इसके रिटर्न की प्रोफाइल और होने वाला कामकाज कैसा हुआ देखते हैं। पंद्रह मई को INDIAMART INTERMESH लिमिटेड में जो होने वाला कामकाज है आइए उसको समझते हैं। तो ये ओपन हुआ था दो हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये पे। हाई इसने बनाया दो हज़ार तीन सौ उन्नीस रुपये का, लो बनाया दो हज़ार दो सौ दो का और क्लोजिंग हुई इसकी दो हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये में। करीब करीब चार परसेंट ऊपर, सत्तासी रुपये इसने ऊपर है। बावन वीक हाई इसका दो हज़ार आठ सौ बासठ रुपये बीस फरवरी बीस को बनाया। बावन वीक लो इसका ग्यारह सौ दो रुपये आठ अगस्त दो हज़ार उन्नीस को बनाया। सिक्योरिटी वाइज इसकी डिलीवरी पोजीशन देख लेते हैं। तो इसमें जो क्वांटिटी ट्रेड हुई वो एक लाख बीस हज़ार दो सौ बावन शेयर की क्वांटिटी ट्रेड हुई थी और जो डिलीवरी उठाई गई वो इकतीस हज़ार एक शेयर की डिलीवरी को उठाया गया। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी जो है पच्चीस दशमलव सात आठ परसेंट की डिलीवरी उठाई गई। बहुत ही शानदार कंपनी है। इंटरनेट पे होने वाले बिजनेस में डील करती है। इंटरनेट पे बिजनेस बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, आप जानते ही हैं। तो ये कंपनी अच्छा खासा रिटर्न इसलिए बना के दे रही है और आगे आने वाले समय में ये अपने निवेशकों को माला माल कर देगी। आप इसे अपने पोर्टफोलियो में धीरे धीरे करके ऐड करना स्टार्ट कर दीजिए। INTERMESH ने अब तक किस प्रकार का रिटर्न दिया ये देख लेते हैं। तो आज ये तीन दशमलव आठ परसेंट अप है। एक वीक में लगभग ढाई परसेंट डाउन है। एक मंथ में इसने आठ परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। तीन महीने में ये लगभग साढ़े आठ परसेंट डाउन है। छः महीने में इसने साढ़े उन्नीस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और दो हज़ार बीस में ये लगभग साढ़े ग्यारह परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दे चुका है। आगे रिटर्न्स का प्रोफाइल में कोई भी डाटा अवेलेबल नहीं क्योंकि इतनी पुरानी इसकी लिस्टिंग नहीं है। शानदार कंपनियों में से एक कंपनी है। इंटरनेट पे होने वाले बिजनेस जो हैं वो दिन प्रतिदिन बढ़ते चले जा रहे हैं। तो आप इस शेयर पे अपनी नज़र बना के रखें ताकि ये आपको बहुत अच्छा रिटर्न दे सके। आइए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न समझते हैं। तो मार्च दो हज़ार बीस तक का शेयर होल्डिंग पैटर्न अवेलेबल है। तो प्लस प्रमोटर होल्डिंग नन, मतलब गिरवी रखे शेयरों की समस्या है नहीं। मेजोरिटी शेयर होल्डर जो है वो प्रमोटर हैं। म्यूचुअल फंड की सात स्कीमों ने दो दशमलव चार चार परसेंट का होल्डिंग ले रखी है। वहीं एफ I I की उनतालीस स्कीमों ने बारह दशमलव दो चार परसेंट की होल्डिंग ले रखी है।
प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग जो है वो दिनेश चंद्र अग्रवाल के पास उनतीस पॉइंट आठ परसेंट का स्टेक है और हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर जो हैं वो वेस्ट ब्रिज क्रॉसओवर फंड के पास पाँच दशमलव तीन परसेंट का स्टेक है। इंडिविजुअल इन्वेस्टर हम आप जैसे और रिटेल इन्वेस्टर्स में सवा चौदह परसेंट की स्टेक ले रखी है। एक मल्टी बैगर शेयर है ये, आगे आने वाले समय में आपको बहुत तगड़ा रिटर्न दे के जाने वाली कंपनी है। तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में अभी से इक्का दुक्का शेयर लेके रखना स्टार्ट कर दीजिए। ये real multi bagger, pure multi bagger share बन के सामने उभर के आएगा।